मंदसौर जिले की भानुपुरा तहसील में मध्य प्रदेश राजस्थान सीमा से लगे प्रसिद्ध मंदिर दूधाखेड़ी माता में 13 जनवरी को राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। दूधाखेड़ी माता के प्रसिद्ध मंदिर में 1 लाख दीप जलाए जाएंगे। सम्मेलन में देश के विभिन्न कोनों से लाखों की संख्या में लोगों के साथ साधु संत आएंगे। यह जानकारी राष्ट्रीय संत श्री मधुसूदन शास्त्री ने दी। उन्होंने बताया कि यह धर्म सम्मेलन 12 जनवरी से शुरू होगा और 13 जनवरी को राष्ट्र भर में बड़ी संख्या में लोग व संत यहां पर आएंगे। दूधाखेड़ी माता जी में राष्ट्र धर्म सम्मेलन में भारतीय सभ्यता, संस्कृति और प्रकृति का महाकुंभ एक बड़ा आयोजन व भंडारा होगा। 12 जनवरी को सुबह दूधाखेड़ी माता का अभिषेक, शाम को महाआरती, भजन संध्या के साथ सुंदर पांचाल का आयोजन होगा। 13 जनवरी को सत्संग संतों का उद्बोधन, भोजन प्रसादी, विशाल भंडारा किया जाएगा। संत श्री मधुसूदन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जानकारी देते हुए कहा कि इस मंदिर की प्रमुख विशेषता यह है कि इस मंदिर में पैरालिसिस, लकवाग्रस्त लोगों का रोग दूर हो जाता है और दूर दराज से इस मंदिर में लोग आते हैं और कई दिनों तक यहां ठहर कर सही होकर जाते हैं। मंदसौर से अमर वर्मा की खास रिपोर्ट।
सर्वोपरि और राष्ट्र सर्वोपरि की भावना जन जन तक पहुंचे, इन उद्देश्यों को लेकर के 13 जनवरी 2020 को एक विशाल स्तर पर राष्ट्र धर्म सम्मेलन का आयोजन यहाँ होगा। उसकी प्रारूप रूपरेखा मैं आपको बताता हूँ कि 12 जनवरी 2020 को माँ दूधाखेड़ी का अभिषेक होगा, जिसमें तीर्थ और नदियों का जल लाया जाएगा। इसके लिए 5 जनवरी को एक यात्रा अयोध्या जाएगी। यहाँ से सरयू नदी का जल लाया जाएगा। वहाँ से जल लेकर के वो यात्रा जब मंदसौर आएगी तो भगवान पशुपतिनाथ का अभिषेक होगा। वो इसलिए कि 1 अप्रैल से शिवना शुद्धिकरण के अभियान को लेकर के जहाँ से शिवना निकली और जहाँ उसका समापन हुआ, 1 अप्रैल से मैं नमामि देवी शिवने की यात्रा भी शुरुआत करने वाला हूँ, नदी प्रदूषण मुक्त हो इस उद्देश्य को लेकर के। वहाँ से वही जल लेकर यात्रा माँ दूधाखेड़ी के दरबार में उपस्थित होगी। 12 जनवरी रविवार को माँ दूधाखेड़ी के तीर्थ में मूर्ति का अभिषेक होगा। दिन में शतचंडी यज्ञ होगा और 12 जनवरी 2020 को समरसता को लेकर के, स्वच्छता के संकल्प को लेकर के, प्रेम भावना को लेकर के और राष्ट्र के उत्थान और उत्थान के लिए 1 लाख दीपक माँ दूधाखेड़ी के प्रांगण में क्षेत्रीय जनता के द्वारा लगाए जाएंगे। उसके पश्चात रात में एक विशाल भव्य भजन संध्या का भी आयोजन होगा, जिसमें हरियाणा के कलाकार आएंगे। राष्ट्रभक्ति राष्ट्रभाव को लेकर के भजन संध्या होगी और मूल कार्यक्रम जो है वो 13 जनवरी को होगा। 13 जनवरी के 11 बजे पूरे राष्ट्र के साधु संत यहाँ उपस्थित होंगे। मैं कुछ संतों के नाम आपको बता देता हूँ जो यहाँ इस सभा को संबोधित करने के लिए कुछ अतिथियों के साथ आएंगे। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संत श्री 1008 कालिदास बाबा सापला, रोहतक, हरियाणा, जो हो सकता है कि हेलीकॉप्टर से आए, अभी तक तो यही क्लियर हुआ है। और कार्यक्रम के मुख्य संचालक के रूप में, मुख्य अतिथि के रूप में, मुख्य वक्ता के रूप में अनंत विभूषित श्री जगत गुरु आदि शंकराचार्य भानपुरा पीठाधीश्वर श्री ज्ञानानंद जी महाराज इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि, मुख्य वक्ता होंगे। साथ में राष्ट्रीय संत महामंडलेश्वर स्वामी सदानंद जी महाराज, जो अभी वर्तमान में भारत सरकार के सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के सदस्य हैं, उसके साथ।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।